दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Aaj Ki Baat के साथ मैं Urmilesh. बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi के घर पे कल यानी 6 मार्च को CBI ने उनसे पूछताछ की। एजेंसी की खबरों में पहले कहा गया कि यह छापा है, बाद में कहा गया कि यह पूछताछ है। पूछताछ काफ़ी लंबी चली, I think चार साढ़े चार घंटा पूछताछ हुई। और जिस केस में पूछताछ हुई वो है एक नौकरी के बदले ज़मीन लेने का आरोप, जो रेल मंत्री जब Lalu Prasad थे, ये उस समय का है। तो उनकी धर्मपत्नी होने के नाते Rabri Devi से भी ये पूछताछ की गई, आरोप उन पर भी है। अब CBI जिस पर भी आरोप लगा दे सबसे पूछताछ तो होनी ही है। तो Lalu Prasad जो कि सिंगापुर से अपने किडनी की सर्जरी के बाद लौटे हैं और उनकी स्थिति लंबे समय से बहुत अच्छी नहीं है, उनकी सेहत को लेकर उनके समर्थक ही नहीं बल्कि उनके आलोचक भी गहरी चिंता जताते हैं, क्योंकि जिस तरह के वो स्वस्थ व्यक्ति थे और पिछले वर्षों जेल जाने के बाद उनकी सेहत अचानक इतनी खराब हो गई, उससे लोग चिंता जाहिर करते रहते हैं। उनको पसंद करने वाले भी और उनको यहाँ तक कि नापसंद करने वालों का भी एक बड़ा हिस्सा इस बात से दुखी रहता है कि भाई इस आदमी की सेहत क्यों इतनी खराब हो गई, जो कि इतना हंसता खेलता और बोलता हुआ आदमी था। आप उनकी राजनीति से सहमत हों या असहमत हों, लेकिन ये एक व्यू उनके बारे में लिया जाता है। लेकिन CBI ने उनको भी नहीं बख्शा फिलहाल, और CBI उनके यहाँ पहुँच गई आज जब हम आपसे बात कर रहे हैं, इसके कुछ ही समय पहले उनसे पूछताछ का सिलसिला खत्म हुआ है। बताया गया है कि CBI ने उनके स्वास्थ्य के मद्देनज़र काफ़ी, CBI के ऑफिशियल्स ने काफ़ी प्रिकॉशन लिया था। ये अच्छी बात है कि उन्होंने प्रिकॉशन ली, लेकिन हमारा तो ये कहना है कि वो कुछ दिन और टाल सकते थे इस पूछताछ को। वो होली के बाद करते, थोड़ी और वो सेहतमंद हो जाते तब करते। तो उनको उनकी पुत्री जो है मीसा भारती, उनका जो फ्लैट है, उनका जो बंगला है, फ्लैट नहीं कहिए बल्कि बंगला कहिए, वो राज्यसभा की एमपी हैं, उनके घर पे ये पूछताछ हुई और ये भी करीब करीब ढाई घंटे चली ऐसा बताया जाता है, और चार घंटे Rabri Devi से पूछताछ हुई थी। इस पूछताछ में क्या पूछताछ हुई, किस तरह के सवाल पूछे गए, CBI को क्या सुराग मिले, ये कोई बताने को तैयार नहीं है। हमारा कहना है कि ये मुद्दा इतने दिनों से चल रहा है, CBI एक अच्छी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी मानी जाती है दे, देश की, तो अब तक इस मामले में क्या हुआ कुछ खुलासा भी वो नहीं करती है। और जब भी कोई राजनीतिक मसला उठता है CBI की छापेमारी शुरू हो जाती है, CBI की पूछताछ शुरू हो जाती है।
अब देखिए, पाँच मार्च का दिन याद कीजिए। पाँच मार्च को <clears throat> अचानक ये खबर आई कि साहब देश के आठ बड़े राजनीतिक दलों के नौ प्रमुख नेताओं ने माननीय प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखकर केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग के बारे में शिकायत की है और उन्होंने कहा है कि इस वक्त सरकार विपक्ष के लोगों पर एजेंसियाँ जो हैं, CBI, ईडी, IT यानी इनकम टैक्स, इनके ज़रिए उन पर आतंक क्रिएट कर रही है, उनको परेशान कर रही है, उनको राजनीतिक रूप से अपना काम परफॉर्म करने से रोक रही है। इस तरह के एलिगेशन विपक्ष ने लगाए हैं और विपक्ष ने ये आरोप पहली बार नहीं लगाए हैं। राहुल गांधी संसद के अंदर, संसद के बाहर और यहाँ तक कि देश और विदेश में भी ये हमेशा मौजूदा मोदी सरकार पर ये आरोप लगाते रहे हैं कि ये सरकार क्लाइमेक्स जिसको कहते हैं, ठीक है कि हम एक जर्नलिस्ट के तौर पे जानते हैं कि कांग्रेस पार्टी जब शासन में थी तो वह भी एजेंसीज का इस्तेमाल करती थी अपने विरोधियों से निपटने में। कई बार एक जर्नलिस्ट के तौर पे उस दौर में भी हम लोगों ने कांग्रेस के इन हथकंडों की आलोचना की थी। लेकिन दोस्तों, अगर आप आंकड़े देखें तो 2014 के बाद CBI, IT और ईडी के जो केसेज हैं वो बेतहाशा बढ़े हैं। तकरीबन 97 फीसदी मामलों में विपक्षी नेता, विरोधी लोग या असहमत किस्म के जो प्रोफेशनल्स हैं वही टारगेट पर हैं। असहमत किस्म के प्रोफेशनल्स का मतलब कि ऐसे लोग जो सीधे राजनीति में नहीं हैं, अपना अपना काम धंधा करते हैं, अपने अपने उपक्रमों में लगे हैं, लेकिन वो राजनीति पर, सत्ता पर, सरकार पर ऐसे कमेंट्स करते हैं जो जिससे कि सरकार नाराज होती है। तो ऐसे केसेज बताया जाता है कि 95 टू 97 परसेंट हैं इसमें। अब हमारा ये कहना है कि इसकी वजह क्या है, आखिर इस कदर IT, ED के केसेस क्यों बढ़े हैं, क्या इनसे कुछ अचीव हुआ है? तो अगर ईडी के अगर आप केसेस का आंकड़ा देखें तो जो नतीजे निकालने की बात है, यानी उससे क्या निकला, वो बहुत निराशाजनक है। CBI का भी निराशाजनक है। तो ये कहना कि इन एजेंसीज के जरिए क्या वाकई सरकार अपने आलोचकों का मुंह बंद करना चाहती है, उनको परेशान करना चाहती है, ये एक बड़ा प्रश्न आज की तारीख में मौजूदा सरकार के खिलाफ पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में इसका प्रचार है। आप देखिए, विदेश में छपने वाले जो अखबार हैं, टेलीविजन जो हैं, वो भी इस तरह की बातें करते हैं। अब जैसे हाल ही में एक छापा पड़ा बीबीसी पर, अब बीबीसी के छापे की अनुगूंज पूरे देश क्या दुनिया भर में गई और अभी भी उसको लेकर के सरकार अपनी ओर से दलीलें दे रही है। लेकिन जो यूरोप है, जो इंग्लैंड है खासकर, वहाँ पर जो सवाल उठ रहे हैं उसका तसल्ली बख्श कोई जवाब नहीं अब तक मिला है, ऐसा लग रहा है।
तो ये एक बड़ा मुद्दा है। और दोस्तों, हमने अगर देखा जाए तो 2014 से अब तक ईडी के केसेज जो हैं पांच गुना बढ़े हैं और 95 परसेंट इसके दायरे में विपक्ष है। इसमें कौन लोग हैं? कांग्रेस पार्टी, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, तृणमूल कांग्रेस, ये टॉप पर हैं और राष्ट्रीय जनता दल ये टॉप पर हैं। 124 से अधिक नेता सीबीआई केसेज में अभियुक्त हैं। इनमें 118 से ज्यादा विपक्षी हैं। ईडी के मामले 121, 121 प्रमुख नेताओं पर हैं ईडी के मामले। इनमें 115 से ज्यादा विपक्ष के हैं। ये सब आंकड़े 2014 से 2022 के बीच में हैं। सन 2004 से 2014 यानी यूपीए के दौर की बात हम कर रहे हैं, यानी 2004 से 2014 के चुनाव से पहले तक 26 नेताओं पर केस चला था, 26 नेताओं पर। इसमें विपक्ष के जो नेता थे 14 थे, यानी कुल चौवन फीसदी उस समय के विपक्ष के नेता थे जिन पर ये मामले थे। और आज 95, 96, 97, अगर लेटेस्ट आप जोड़ें तो 95 से निश्चित रूप से ऊपर हो गया होगा। लोकसभा में एक प्रश्नोत्तर की बात मुझे याद आ रही है। उस प्रश्नोत्तर में वित्त मंत्रालय का जो जवाब था आंकड़े के रूप में, वो ये था कि 2022 के सितंबर तक मौजूदा सरकार के दरमियान ईडी की कुल केसेज 2974 थी। 2974। यूपीए के 10 सालों में 112 थी। ये ये अंतर आपको साफ-साफ दिखाई देता है। तो हमारा यह कहना है कि अगर हम फिर से लौटें बिहार पर कि क्या मौजूदा सरकार अपनी एजेंसियों के जरिए आखिरकार बिहार पर अचानक नजर कैसे फिर चली गई? लालू प्रसाद को तो कई केसेज में आप जानते हैं कि उनको जेल हुई है, कन्विक्शन हुआ है, कुछ केसेज लंबित हैं, लेकिन ऑल ऑफ सडन फिर से उन पर छापेमारी, ऐसी क्या चीज है जो उनकी डॉक्यूमेंटेड नहीं है और जो सरकार की एजेंसियों की नज़र में अब तक नहीं है? इतने सालों से छापे पड़ रहे हैं, इतने सालों से बुलाया जा रहा है, तो आखिर कौन सा ऐसा डॉक्यूमेंट है जो अब तक नहीं आया? राष्ट्रीय जनता दल के जो कार्यकर्ता हैं, कल वो काफी आक्रोश में थे और यह तक कहा गया उनकी ओर से कि ये पूर्णिया की 25 फरवरी की रैली का रिएक्शन है। दोस्तों, बिहार के पूर्णिया में पिछले दिनों 25 फरवरी को महागठबंधन की एक बड़ी रैली हुई। महागठबंधन का मतलब राष्ट्रीय जनता दल, जेडीयू, सीपीआईएमएल, कांग्रेस पार्टी, इन सभी पार्टियों ने मिलकर एक बड़ी रैली की और उस रैली में दिलचस्प बात यह है कि सिंगापुर से लौटे दिल्ली में दिल्ली में बैठे हुए लालू प्रसाद भी वर्चुअली उससे कनेक्ट हुए और उनके भाषण को लोगों ने काफी सराहा। इसके बावजूद कि उनकी आवाज पहले की तरह नहीं थी, रुक रुक कर भी बोल रहे थे, लेकिन इस ऐसी हालत में भी वो कम्युनलिज्म की जो शक्तियाँ हैं देश में, जो तानाशाही की जो शक्तियाँ हैं देश में, उनसे लड़ने के अपने इरादे का पुख्ता ढंग से इजहार करते नजर आए। तो पूर्णिया की महागठबंधन की रैली की कामयाबी से ऐसा माना जाता है, राष्ट्रीय जनता दल के खासकर जो जेडीयू और आरजेडी के जो कार्यकर्ता हैं वो बिहार में खुलेआम कह रहे हैं कल से ही कि ये जो खुन्नस है वो केंद्रीय एजेंसियों के जरिए सत्ता ने यानी सरकार ने उतारी है कि किसी कीमत पर बिहार में महागठबंधन को स्टेबल न रहने दिया जाए। मेरा आज सवाल यह है इस एपिसोड में कि क्या वाकई ये एक बड़ा खतरा नजर आ रहा है महागठबंधन भारतीय जनता पार्टी के लिए? ये ठीक है कि उत्तर प्रदेश में काफी हद तक मौजूदा जो भारतीय जनता पार्टी है, जो उसकी सरकार है, उसके लिए मैदान साफ नजर आता है। मुझे ये कहने में कोई संकोच नहीं है कि बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी की तरफ से उत्तर प्रदेश में कोई गंभीर चुनौती हमें नहीं दिखाई दे रही है भारतीय जनता पार्टी के लिए। लेकिन बिहार में स्थिति उल्टी है। बिहार में महागठबंधन जेडीयू और आरजेडी और अन्य पॉलिटिकल पार्टीज का जो है वो इतना मजबूत होकर उभरा है कि भारतीय जनता पार्टी अपने लिए कोई ऐसा, ऐसी बड़ी संभावना नहीं देखती जिससे कि उसको 2019 के चुनाव की तरह बड़ी कामयाबी मिल जाए 2024 में। तो 2024 में बिहार में कामयाबी तभी मिल सकती है जब आरजेडी और जेडीयू दोनों टूटकर बिखर जाएं, अलग-अलग हो जाएं और महागठबंधन की सरकार कोलैप्स कर जाए। अभी तक नीतीश कुमार की अगुवाई वाला आरजे जेडीयू ये साफ कर चुका है कि वो हरगिज इस महागठबंधन को नहीं तोड़ने देंगे और न, न अलग होंगे। आरजेडी की भी वही पोजीशन है, जो लेफ्ट पार्टीज हैं, जो कांग्रेस पार्टी है, उनकी भी यही स्थिति है। तो कोई दरार अभी तक नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन कई बार डिफरेंस ऑफ ओपिनियन दिखाई देती है जेडीयू और आरजेडी में। कई बार दोनों पार्टियों के नेताओं के जो बयान हैं उनमें भी कॉन्ट्रडिक्शन दिखाई देते हैं। शायद अपेक्षाएँ जो दोनों पार्टियों की हैं उनमें भी कुछ अलगाव दिखता है, लेकिन इसके बावजूद वे यूनाइट हैं, वे एकताबद्ध हैं।
तो क्या यह माना जाए कि भारतीय जनता पार्टी आरजेडी पर जो लगातार दबाव बना रही है इस तरह की केंद्रीय एजेंसियों की गतिविधियों से, क्या वो महागठबंधन में दरार बढ़ाने के लिए है? क्योंकि आपको याद होगा 2015 के चुनाव के बाद जो एकता बनी थी और दोनों एक साथ आए थे, वो जब टूटा कुछ समय के बाद गठबंधन, तो उसके पीछे करप्शन के केसेज ही थे, उसके पीछे करप्शन के मामले ही बताए गए थे। तो क्या ये जो फिर से उसी घटना की पुनरावृत्ति करने को सोच रहा है भारतीय जनता पार्टी का निजाम? ये एक बड़ा सवाल है बिहार के कॉन्टेक्स्ट में। और देखना यह होगा कि जेडीयू क्या फिर उसी तरह की चीज रिपीट करेगी या वो हरगिज नहीं करेगी, जैसा उसके नेता कह चुके हैं। दोस्तों, बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड, उत्तराखंड, जो ये सभी प्रदेश हैं, सब मिलाकर एक सौ उनतालीस सीटों वाले प्रदेश है। एक सौ उनतालीस लोकसभा की सीटें हैं और एक सौ उनतालीस में अगर 80 सीटें भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश में, इनमें एक बड़ा हिस्सा बीजेपी के पक्ष में जा रहा है, तो विपक्ष के हिस्से में, यानी भारतीय जनता पार्टी का जो विपक्ष है, जो वहां पर सत्ता में है बिहार में, वो उसकी तरफ जा रहा है बड़ा हिस्सा, यानी जेडीयू, आरजेडी और लेफ्ट के हिस्से में। यह सबसे बड़ा कष्ट है। झारखंड मुक्ति मोर्चा बहुत मजबूत है झारखंड में, इसके बावजूद कि भारतीय जनता पार्टी वहां भी काफी कोशिश कर रही है। उत्तराखंड की पांच सीटों पे जाहिर है ज्यादा सफलता बीजेपी को मिलेगी, क्योंकि वहां वो आज मजबूत ही नहीं है, सरकार में भी है। तो ये जो समीकरण है एक सौ उनतालीस में कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता सवा सौ सीटें कम से कम लेने का इरादा रखते हैं, सो that कि साउथ में और सेंट्रल इंडिया में अगर उनको कामयाबी ज्यादा ना मिले तो वो इससे भरपाई करें, आगे और ज्यादा बढ़ सकें, ये उनकी स्ट्रेटजी है। तो दोस्तों, हमें ऐसा लगता है और हमारे जैसे अनेक लोगों को लगता है कि सेंट्रल एजेंसीज का जो काम है वो उनकी स्वायत्तता के हिसाब से नहीं हो रहा है, उनकी अपनी मर्जी से शायद नहीं हो रहा है। हो यह रहा है कि जो मौजूदा सत्ताधारी हैं, मौजूदा जो सरकार है, वो भावी चुनावी समीकरणों को अपने पक्ष में करने और अपने विरोधियों के समीकरणों को चकनाचूर करने के लिए केंद्रीय एजेंसियों के जरिए उनका वो इस्तेमाल कर रहे हैं। ये जो है बड़ी बात है। और ये सिर्फ आरोप की बात नहीं है, ये सिर्फ केवल एक टिप्पणी नहीं है जो दूसरे लोग कर रहे हैं, जिसकी, जिसको मैं यहां पर आपके सामने रख रहा हूं, बल्कि अगर पार्टी वाइज लिस्ट देखें तो जो केसेज हैं इन लोगों पर सेंट्रल एजेंसीज की, आप मैं पार्टी वाइज लिस्ट बताता हूं आपको। कांग्रेस पार्टी के चौदह चौबीस नेता घेरे में हैं, टीएमसी के 19 नेता, एनसीपी के 11 नेता, शिवसेना के 8 नेता, डीएमके के 6 नेता, बीजेडी के 6 नेता, आरजेडी के 5 नेता, बीएसपी के 5 नेता, एसपी के 5 नेता, टीडीपी के 5 नेता, आम आदमी पार्टी के 3 नेता, इंडियन नेशनल लोकदल के 3 नेता, वाईएसआरआरपी यानी वाईएस वाई एस राजशेखर रेड्डी की जो पार्टी है, जिन, जो उनके बेटे के नेतृत्व में अभी चल रही है, जो आंध्र के मुख्यमंत्री हैं, उनके पास उनके तीन नेता, ए I D M के जो बीजेपी की मित्र पार्टी आजकल तमिलनाडु में है, उसका एक आदमी, एम एम एन एस का एक आदमी, सीपीएम के भी दो सदस्यों पर, पीडीपी के दो सदस्यों पर, टीआरएस के एक सदस्य पर ये कार्रवाई इन एजेंसीज की चल रही है। अब ये जो पहलू है, ये तो आंकड़े भी बताते हैं। अभी कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी का एक, एक बड़े नेता, उनके पुत्र जो हैं कैश के साथ देखे गए, पकड़े गए और वहां पे एक बहुत बड़ा मामला बना है, उसको लेकर विपक्ष वहां अभियान चला रहा है, लेकिन शायद उससे भी ध्यान हटाने के लिए ये सारे के सारे अभियान हाल के दिनों में चलाए गए होंगे, यह भी कहा जा रहा है। अभी आप देखते हैं कि जितने नेता जो पहले दूसरी पार्टियों में थे और जिन पर गंभीर आरोप थे, वो जैसे ही भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाते हैं, वे सारे के सारे ऐसा लगता है कि वॉशिंग मशीन में धुल कर निकल आए। अब उदाहरण के तौर पे हिमंता बिस्वा शर्मा जो असम के मुख्यमंत्री हैं, CBI ईडी जांच उन पर थी, लेकिन अब बिल्कुल ठीक है। 2014-15 के दौरान हमने देखा कि बीजेपी के बाद सब कुछ ठीक हो गया। शुभेंदु अधिकारी, मुकुल राय, ये सब लोग सब लोग जो हैं केसेज जिन पर थी, लेकिन सब ठीक हो गया। मुकुल राय फिर अब टीएमसी में आ गए हैं। आपको याद होगा सबसे दिलचस्प केस था कि महाराष्ट्र में जब फडणवीस साहब को चीफ मिनिस्टर बनाया गया था 2019 में, सुबह सुबह शपथ कराई गई थी, तो अजित पवार साहब डिप्टी चीफ मिनिस्टर बने थे। लेकिन कुछ ही समय के बाद सरकार कोलैप्स कर गई, लेकिन उसके पहले अजित पवार ने अपने ऊपर लंबित कई गंभीर केसेस को विड्रॉ करा लिया था। तो कैसे वॉशिंग मशीन से सब कुछ ठीक हो गया उनका उस समय, वो अद्भुत है। तो भारतीय जनता पार्टी की ये की ये दलील कि वो करप्शन से लड़ रही है, मुझे लगता है कि इसमें दम नहीं है। ये बात सही है कि वो जो केसेस कर, करा रही है, वो जितनी केसेस विपक्ष के नेताओं के खिलाफ करा रही है, उसमें हो सकता है कि आरोप गंभीर हों, लेकिन उसका मकसद जो है राजनीतिक लाभ उठाना है, न कि करप्शन से लड़ना है और न कि भ्रष्टाचार मुक्त शासन का की स्थापना करनी है। असल कहानी है कि कैसे सत्ता पर बरकरार रहा जाए और विपक्ष को इतना कमजोर कर दिया जाए कि वो उठ न सके। तो दोस्तों, चुनाव के समीकरणों को प्रभावित करने का ये हथकंडा कितनी देर तक चलेगा, कब तक चलेगा, ये बड़ा यक्ष प्रश्न है। आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।